Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने फ्लड, एक नेचुरल डिजास्टर को हम लोग स्टडी किए हुए थे। फ्लड मतलब बाढ़। तो पिछले वीडियो में हम लोग बाढ़ होती क्या है, उसके क्या-क्या रीजंस, हमारे कॉजेज़ क्या-क्या थे, अर्बन फ्लड क्या होते हैं और फ्लड प्रोन एरिया कहाँ-कहाँ पे है और इसके लिए क्या मिटिगेट कर सकते हैं, ये सारी चीज़ों को पिछले वीडियो में हम लोग कवर किए हुए थे। आज के इस वीडियो में दोस्तों नेक्स्ट हमारी जो नेचुरल डिजास्टर है UPSC सिलेबस के अकॉर्डिंग, वो हमारी है Droughts. Droughts को हिंदी में सूखा भी बोलते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग सूखा या Droughts को यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। देखो, वैसे Droughts, सूखा और अकाल में डिफरेंसेस होते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं होते हैं। सूखा और अकाल में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि जब सूखा आती है, सूखा से ही अकाल आती है, ठीक है। तो इम्प्लीकेशन क्या होती है यहाँ पे, कंसिक्वेंस ड्रॉट का ही अकाल होता है। तो ड्रॉट से सूखा कैसे, अकाल कैसे बनता है? देखो, यदि ड्रॉट होती है तो ड्रॉट से यदि स्कार्सिटी किसकी हो गई, यदि फूड की हो गई स्कार्सिटी लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए, और फोडर की हो गई, और इसके अलावा यहाँ पे वाटर की हो गई, पीने के लिए भी पानी नहीं मिल रहा है, तो इन तीनों चीज़ों यदि स्कार्सिटी हो जाती है स्पेसिफिक ये बहुत ड्यूरेशन के लिए, तो हमारी उसको बोलते हैं अकाल। जब अकाल आती है तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे आप बोल सकते हो डेथ होती है, किसकी, ह्यूमन के भी, कैटल के भी, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा बीमारियाँ भी फैलती है अकाल जब आती है तो। तो आज की इस वीडियो में हम लोग अकाल को डिस्कस नहीं करेंगे, यहाँ पे सूखा Droughts को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, जो कि किसी भी नेचुरल डिजास्टर से कम नहीं है। इसके भी इम्प्लीकेशन बहुत ज़्यादा होते हैं, स्पेसिफिकली जो पुअर, पुअर जो पीपल हैं उसके बहुत ज़्यादा यहाँ पे आ, आ, आप बोल सकते हो इफेक्ट करता है Droughts. तो चलो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देख लेते हैं सबसे पहले Droughts होती क्या है। तो वैसे तो देखो Droughts की डिफिनेशन अलग-अलग है, अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट अपने लेवल पे ड्रॉट घोषित करती है, उनकी स्पेसिफिक डिफिनेशन होती है। लेकिन यदि इसको ओवरऑल आप देखोगे तो सफिशिएंट लॉन्गर ड्यूरेशन तक यदि रेनफॉल नहीं होती है, ठीक है, रेनफॉल नहीं होती है सफिशिएंट लॉन्गर ड्यूरेशन, जनरली 22 दिन तक हम काउंट करते हैं, रेनफॉल नहीं होती है, उसके चलते सॉइल की जो मॉइस्चर होती है उसकी मॉइस्चर इतनी कम हो जाती है कि वहाँ पे जो क्रॉप्स होते हैं वो हमारी मर जाते हैं, डेड हो जाते हैं, फेल हो जाता है क्रॉप। उसके चलते यहाँ पे जो फसल पूरी बर्बाद हो जाती है उसको बोलते हैं Droughts.
ठीक है, तो Droughts जनरली एक सिंगल ये पर्सपेक्टिव नहीं है, इसके अलग भी पर्सपेक्टिव हैं Droughts का। तो एक तरह से ड्रॉट आप बोल सकते हो कि जो सफिशिएंट लॉन्गर ड्यूरेशन तक यदि रेनफॉल का न होना ड्रॉट सिचुएशन लाती है, लेकिन Droughts की डेफिनेशन अलग अलग वेरीज करती हैं, अलग अलग इसकी पर्सपेक्टिव होती है और यहाँ पे मल्टी कैस्केडिंग इफेक्ट देखने को मिलता है Droughts की। तो यहाँ पे types of ड्रॉट में आप देख सकते हो अलग अलग पर्सपेक्टिव में, जैसे कुछ जो ड्रॉट होते हैं उसको बोलते हैं मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट। ठीक है, मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट का मतलब है यहाँ पे कि जो सफिशिएंट लॉन्गर ड्यूरेशन तक प्रेसिपिटेशन का न होना हमारी मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट में आती है। जनरली इसको इंडिया में 22 दिन का कंसीडर किया जाता है। 22 दिन तक कंटिन्यूअस यदि मानसून की बरसात नहीं होती है, पानी नहीं होती है, तो उसको बोलते हैं मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट। दूसरी हमारी होती है दोस्तों एग्रीकल्चर ड्रॉट। एग्रीकल्चर ड्रॉट का मतलब है कि यदि मान लो रेनफॉल हो या नहीं हो, लेकिन यदि क्रॉप फेलियर हो गया, यदि सॉइल की में मॉइस्चर नहीं है सफिशिएंट, उसके चलते क्रॉप फेलियर हो जाता है, उसके बोलते हैं एग्रीकल्चर ड्रॉट। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हो मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट में क्या है, सफिशिएंट लॉन्गर ड्यूरेशन से यदि रेनफॉल नहीं होती है उसको बोलते हैं मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट। लेकिन यहाँ पे यदि सॉइल में मॉइस्चर कम हो जाए और क्रॉप के फेलियर हो जाए तो उसको बोलते हैं एग्रीकल्चर ड्रॉट। दूसरी होती है हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट, ये भी हमारी एक तरह से ड्रॉट है। हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट क्या होती है दोस्तों, मान लो कोई रिजर्वायर है, लेक है या यहाँ पर डैम है, तो डैम में या लेक में इतनी पानी की जो मात्रा है इतनी कम हो जाए कि प्रेसिपिटेशन जो हमारे नेक्स्ट जो प्रेसिपिटेशन है इसको फिर से उस लेवल तक नहीं ला सके, तो जो हमारी रिप्लेसमेंट लेवल होती है या रिप्लेनिश लेवल होती है रिजर्वायर का, उससे कम पानी हो जाता है, उसको बोलते हैं हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट। तो यहाँ पे आपसे UPSC पूछ पूछ दिया जाए कि मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट क्या होते हैं, एग्रीकल्चर ड्रॉट क्या होते हैं, दोनों में डिफरेंसेस बताओ। हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट क्या होते हैं उसमें डिफरेंसेस बताओ, तो आप इजीली यहाँ पे बता सकते हो। हाइड्रोलॉजिकल जो ड्रॉट होते हैं वो यहाँ पे वाटर की रिजर्वायर से यहाँ पे रिलेशन है उसकी, और एग्रीकल्चर ड्रॉट में एग्रीकल्चर क्रॉप फेलियर हो जाती है उसके रिलेशन यहाँ पे, मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट में यहाँ पे प्रेसिपिटेशन प्रेसिपिटेशन से यहाँ पे रिलेशन बनता है। फिर हमारी चौथी टाइप की जो ड्रॉट होती है दोस्तों वो होती है इकोलॉजिकल ड्रॉट। अब इकोलॉजिकल ड्रॉट में क्या होती है, यहाँ पे इकोसिस्टम पे स्ट्रेस पहुँचता है। इसका मतलब यहाँ पे है जो हमारी इन्वायरमेंट है या जो हमारी इकोसिस्टम है उसकी प्रोडक्टिविटी डिक्रीज हो जाती है। प्रोडक्टिविटी इतनी होती नहीं है जितनी कि वहाँ पे जो ऑर्गेनिज्म है उसको वहाँ पे फूड प्रोवाइड कर पाए या उसकी जो रिक्वायरमेंट है उसको वहाँ पे प्रोवाइड कर जाए, तो हम उसको बोलते हैं इकोलॉजिकल ड्रॉट।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो ड्रॉट की अलग अलग हमारी परसेप्शन होती है और इसी परसेप्शन में भी अलग परसेप्शन आप देखने को मिलेंगे। स्टेट गवर्नमेंट अलग ही डिफाइन करती है। जनरली आप देखोगे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में वहाँ पे रेनफॉल का जो पैटर्न होता है उतना अलग होता है उसका पैटर्न उसको ड्रॉट घोषित करने के लिए, और अलग जो रीजन हो जैसे महाराष्ट्र हो गया, यूपी हो गया, वहाँ पर ड्रॉट घोषित करने के लिए अलग ही हमारी डेफिनेशन होती है। तो कोई यहाँ पे स्टैंडर्ड डेफिनेशन नहीं है ड्रॉट की, लेकिन इन सारे पर्सपेक्टिव से आप ड्रॉट को डिफाइन कर सकते हो। तो ड्रॉट का सिंपल यहाँ पे ओवरऑल यदि समरी आप बोलोगे तो ड्रॉट का मतलब है शॉर्टेज ऑफ वाटर की अवेलेबिलिटी, ठीक है, शॉर्टेज ऑफ वाटर की अवेलेबिलिटी ड्यू टू किसके लिए, यदि इनएडिक्वेट प्रेसिपिटेशन हो रहा है या एक्सेस रेट ऑफ इवेपोरेशन हो गया। मान लो प्रेसिपिटेशन तो हमारी 100 एम एम जितनी होती थी उतनी ही हो गई होती है, लेकिन इवेपोरेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, यानी कि यहाँ पे सनहीट ज़्यादा हो रही है, तो सॉइल में मॉइस्चर कम हो जा रही है, उससे भी हम ड्रॉट उसको बोलते हैं। तो देखो यहाँ पे सिंपल आप डिफाइन कर सकते हो, ड्रॉट का मतलब है शॉर्टेज ऑफ वाटर की availability due to inadequate precipitation, sufficient हमारी रेनफॉल ना का होना, या बहुत ज़्यादा इवेपोरेशन होना, या ओवर यूटिलाइजेशन ऑफ वाटर होना। ओवर यूटिलाइजेशन कहीं से भी, या तो डैम से भी, या वहाँ पे जो लेक है या ग्राउंड वाटर है, कहीं से भी ओवर यूटिलाइजेशन कर रहे हैं। कुल मिला के यहाँ पे वाटर की अवेलेबिलिटी कम होना, या तो एयर में या सॉइल में या वहाँ पे रिजर्वायर में वाटर की अवेलेबिलिटी कम हो जाती है, उसको बोलते हैं ड्रॉट। ठीक है, तो ड्रॉट को ऐसे आप डिफाइन कर सकते हो। और इसके चलते ड्रॉट जब होती है तो एक तरह से डिजास्टर है, इसकी मल्टी लेवल इफेक्ट होती है ड्रॉट की। अब बात करते हैं दोस्तों drought-prone एरिया जो इंडिया की है, कहाँ कहाँ पे drought-prone एरिया है उसको हम बात करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो इंडियन की जो एग्रीकल्चर है यहाँ पे मेनली डिपेंडेंट होती है किससे, मानसून की रेनफॉल से। तो मानसून क्या होती है, अभी क्लाइमेट चेंज की वजह से मानसून देखोगे कि उसकी जो पैटर्न है उसको अनसर्टेन पैटर्न देखने को मिलता है। किसी पर्टिकुलर एक ही रीजन में आप देखोगे कि मानसून के सीजन में वहाँ पे फ्लड आएगी और गर्मी के सीजन में वहाँ पे सूखा पड़ जाएगा। जैसे मुंबई का एग्जाम्पल ले लो तो गर्मी के सीजन में वहाँ पे वाटर की कमी हो जाती है और मानसून के रीजन सीजन में आप देखोगे वहाँ पे फ्लड आती है। तो यहाँ पे ड्रॉट एंड फ्लड दोनों ही मेन फीचर्स हैं इंडियन की मानसून का। और गवर्नमेंट की डेटा आप बात करोगे, यानी कि इंडियन जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उसकी बात करोगे तो 19 परसेंट जो ज्योग्राफिकल एरिया है इंडिया का और 12 परसेंट जो पॉपुलेशन है वो हमारी सफ़र करती है ड्रॉट एवरी ईयर, हर साल। लेकिन ओवरऑल आप एवरेज देखोगे 30 परसेंट जो ज्योग्राफिकल एरिया है पूरे इंडिया का, वहाँ पे drought-prone एरिया है।
ठीक है, तो ये हमारी डेटा है। अब मैप में देखोगे तो कहाँ पे सबसे ज़्यादा ड्रॉट से इफेक्टेड होता है, कहाँ पे कम होता है। तो इसको इंडिया में आप देखोगे जनरली यहाँ पे चार कैटेगरी में, यानी चार जोन आप डिवाइड कर सकते हो इंडिया को। तो सबसे जो एक्सट्रीम जहाँ पे ड्रॉट होती है वो आप देखोगे यहाँ पे गुजरात की जो कच्छ एरिया है और यहाँ पे राजस्थान का जो वेस्टर्न साइड, यानी कि जो अरावली जो यहाँ पे जो माउंटेन्स हैं उसके वेस्ट साइड आप देखोगे ये हमारे एक्सट्रीम ड्रॉट की सिचुएशन यहाँ पे होती है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा वाटर की अवेलेबिलिटी कम होती है। तो पहला जोन हम डिवाइड कर सकते हैं एक्सट्रीम drought-prone एरिया जो राजस्थान की अरावली से वेस्ट और कच्छ एरिया गुजरात का, ये हमारी पड़ेगी एक्सट्रीम drought-prone एरिया। दूसरी जो यहाँ पे है सीवियर drought-prone एरिया, उससे कम drought-prone एरिया, तो उसके आप देख सकते हो अरावली की ईस्ट साइड में आप देखोगे ये हमारे गुजरात में भी कुछ पार्ट पड़ेगा, कुछ महाराष्ट्र में पड़ेगा, ज़्यादातर मध्य प्रदेश का एरिया पड़ेगा और यूपी का भी कुछ एरिया, झारखंड के एरिया, यहाँ पे उड़ीसा का भी कुछ एरिया पड़ जाएगा, छत्तीसगढ़ का भी और यहाँ पे तेलंगाना का भी कुछ एरिया। ठीक है, तेलंगाना I think यहाँ पर नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो ये सब एरिया आप देखोगे तो हमारी सीवियर drought-prone एरिया में है। एक और यहाँ चंक आप देखोगे यहाँ पे तो इंटीरियर जो पार्ट है जैसे तेलंगाना का हो गया और यहाँ पे कर्नाटका का हो गया और यहाँ पे तमिलनाडु का भी हो गया, ये जो इंटीरियर जो पार्ट है ये हमारी सीवियर drought-prone एरिया में आती है। और एक यहाँ पे भी आप देखोगे उड़ीसा वाली थोड़ा सी रीजन, ये भी हमारे सीवियर में आती है। तो सबसे ज़्यादा एक्सट्रीम आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, फिर सीवियर ए वाले रीजन देखने को मिलेंगे और मॉडरेट जो ड्रॉट आती है सिचुएशन वो आप देखोगे जो गुजरात का रेस्ट एरिया था और इसके अलावा महाराष्ट्र का लार्जर एरिया, कर्नाटका का, तेलंगाना का भी कुछ एरिया और यहाँ पे तमिलनाडु का थोड़ा सा चंक एरिया, ये हमारी आएगी मॉडरेट drought-prone एरिया। इसके अलावा पंजाब हरियाणा का रीजन और जो यूपी का कुछ रीजन और यहाँ पे यूपी बिहार आप देख सकते हो ये वाले रीजन अपर वाला, ये हमारी आती है drought moderate drought prone area. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो मेजर पोर्शन है इंडिया का, पेनिनसुलर इंडिया और यहाँ पे राजस्थान से लेकर जो मिडिल सेंट्रल इंडिया, यहाँ पे आप देखोगे ड्रॉट प्रोन किसी न किसी तरह से यहाँ पे ड्रॉट आती है, चाहे एक्सट्रीम हो चाहे सीवियर हो चाहे मॉडरेट हो, यहाँ पे ड्रॉट आती है। इसके अलावा आप देखोगे कोस्टल जो एरियाज हैं वेस्टर्न घाट का और ईस्टर्न घाट का, आपको ईस्टर्न घाट से ईस्ट की ओर, वेस्टर्न घाट के वेस्ट की ओर, और इसके अलावा आप देखोगे पूरे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट और यहाँ पे नदर्न जो गंगा की प्लेन है वो हमारी ड्रॉट फ्री एरिया है, यहाँ पे ड्रॉट जनरली नहीं आती है। यहाँ की जो सॉइल होती है उसमें सफिशिएंट मॉइस्चर होता है, इसलिए यहाँ पे क्रॉप की फेलियर होने की चांसेस कम होती है। इसके अलावा यहाँ पे इरिगेशन की फैसिलिटीज अच्छी है, इसके चलते भी आपको यहाँ पे क्रॉप की फेलियर नहीं होती है, इसलिए हमारी drought-prone फ्री एरिया है ये सब जो आपको ब्लैंक में दिख रहा होगा।
तो ये हमारे दोस्तों drought-prone areas in India की है, इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों हमारी जो सूखा आती है उसके क्या कंसिक्वेंस होते हैं उसको हम लोग डिस्कस यहाँ पे कर लेते हैं। तो इसको भी कैटेगरी में आप डिवाइड कर सकते हो कि सबसे पहले देख सकते हो सोशियो इकोनॉमिक कंसिक्वेंस क्या होते हैं। अब सूखा आएगी तो हमारी इको जो इकोनॉमी होगी उसके तो लॉसेस होंगे, क्योंकि क्रॉप का फेलियर होगा। क्रॉप के जो फेलियर होगा जो फार्मर की इनकम कम हो जाएगी, फार्मर की इनकम कम हो जाएँगी या नहीं होंगी तो फार्मर की सोसाइटल रेट भी बढ़ेगी, क्योंकि उसका जो स्ट्रेस स्ट्रेस है, सोशल स्ट्रेस, वो भी हमारी बढ़ेंगी। इसके अलावा आप देख सकते हो कि क्रॉप की फेलियर होगा तो हमारी फूड की स्कार्सिटी हो जाएँगी और फूड की स्कार्सिटी से या इंडस्ट्री की जो रॉ मटेरियल है वो भी हमारे कम मिलेंगे, तो इंडस्ट्रीज का अनरेस्ट होगा। तो यहाँ पे कैस्केडिंग इफेक्ट बहुत सारा देख सकते हैं आपको यहाँ पे फ्लड का। इसके अलावा इन्वायरमेंट पर भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। तो यहाँ पे फूड, फॉडर, वाटर के लेवल सब में यहाँ पे इफेक्ट कम हो जाती है, जिसके चलते ह्यूमन और कैटल की भी डेथ हो सकती है और माल न्यूट्रिशन, पॉवर्टी की प्रॉब्लम ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। इसके अलावा ह्यूमन, चाइल्ड और जो ओल्ड एज पर्सन होते हैं सबसे ज़्यादा इफेक्ट इफेक्टेड होते हैं ड्रॉट आने से। तो ये हमारी सोशियो इकोनॉमिक कंसिक्वेंस आप देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों ड्रॉट की हेल्थ कंसिक्वेंस की बात करें तो बहुत सारे डिसीज यहाँ पे फैल जाते हैं, स्पेशली वाटर बोर्न डिसीज, क्योंकि वाटर की अच्छी सी क्वालिटी अवेलेबल नहीं होती है, उसके चलते कॉलेरा, हेपेटाइटिस जैसे यहाँ पे डिसीज हमारे इंक्रीज हो जाते हैं। इन्वायरमेंटल कंसिक्वेंस की बात करोगे तो यहाँ पे इकोलॉजी ड्रॉट आता है, हमारी फॉरेस्ट यहाँ पे कम हो जाती है, नेचुरल जो वेजिटेशन होते हैं वो भी हमारी कम हो जाती है, इसके चलते यहाँ पे फिजिकल इन्वायरमेंट में स्ट्रेस यहाँ पे पैदा हो जाता है। तो इन्वायरमेंटल भी हमारी बैडली यहाँ पे इफेक्ट होता है और इसके भी बैड कंसिक्वेंस होते हैं। तो दोस्तों ये हमारी कंसिक्वेंस हो गई। अब मिटिगेशन की बात करें तो मिटिगेशन में दोस्तों कुछ हम स्टेप इमीडिएट ले सक लेना चाहिए, कुछ हमारी लॉन्ग टर्म प्लानिंग होनी चाहिए ड्रॉट को रोकने के लिए, क्योंकि ड्रॉट का मेनली आप कॉज देखोगे तो क्लाइमेट चेंज अभी फिलहाल देखने को मिलेगा। इमीडिएट स्टेप में आप देख सकते हो distribution of drinking water, medicine, इस फूड, ये सब डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं। इसके अलावा फॉडर की भी अवेलेबिलिटी करा सकते हैं जिससे कि हमारी कैटल का डेथ ना हो, वाटर को भी अवेलेबिलिटी करा सकते हैं और पीपल को शिफ्ट कर सकते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा drought-prone एरिया है वहाँ से अच्छे एरिया में शिफ्ट कर सकते हैं, जिससे कि वहाँ पे ह्यूमन लाइफ और प्रॉपर्टी को दोनों को नुकसान कम से कम हो। तो इमीडिएट स्टेप ये ले सकते हैं। लेकिन लॉन्ग टर्म प्लानिंग में दोस्तों यहाँ पे क्लाइमेट रेजिलिएंट जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस है वो सब अपनानी चाहिए और वाटर की हार्वेस्टिंग की जो टेक्निक है वो क्लाइमेट रेजिलिएंट होनी चाहिए, क्योंकि क्लाइमेट चेंज होने से चलते फ्यूचर में और भी ड्रॉट जैसी सिचुएशन आ रही हैं, तो ऐसी एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करें जो क्लाइमेट की जो चेंजेज हैं उससे कम से कम इफेक्ट हो और कम वाटर में वहाँ पे खेती हो और हार्वेस्टिंग की टेक्निक अपनानी चाहिए। इसके अलावा जो एक्वाफर है, ग्राउंड वाटर के जो टेबल हैं उसको आइडेंटिफाई करना चाहिए और उसको रिचार्ज करने की प्रैक्टिस अपनानी चाहिए, जिससे कि मानसून जब आती है तो ग्राउंड वाटर रिचार्ज हो जाए और जब हमारी मानसून नहीं होती, बारिश नहीं होती है तो हमारे उसको यूज किया जा सके। तो आइडेंटिफिकेशन आप एक्वाफर हम कर सकते हैं।
रिवर की इंटरलिंकिंग से हम ड्रॉट की सिचुएशन को कम कर सकते हैं और बहुत सारे रिजर्वायर और डैम को बना कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं और रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट इमेजरी को यूज करके पॉसिबल जो रिवर बेसिन है जिसकी वाटर को ट्रांसफ़र कर सकते हैं उसको भी हम सैटेलाइट इमेज का यूज कर सकते हैं। और वाटर हार्वेस्टिंग माइक्रो लेवल पे करें, हाउस होल्ड लेवल पे भी करें, पंचायत लेवल पे करें, इससे कि क्या होंगे वहाँ के सॉइल की मॉइस्चर है या वाटर की अवेलेबिलिटी है उसको भी इंक्रीज किया जा सकता है। तो इन सारी चीज़ों करके हम लॉन्ग टर्म ड्रॉट से बचने के लिए उपाय कर सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सूखा एक नेचुरल डिजास्टर उसको हम लोग डिस्कस किए। तो आज की इस वीडियो में देखें कि ड्रॉट होती क्या है, types of ड्रॉट देखें, drought-prone एरिया कहाँ कहाँ पे है, ड्रॉट जब आती है, सूखा जब आती है क्या क्या कंसिक्वेंस होते हैं और इसके मिटिगेशन के लिए क्या क्या हम कर सकते हैं उसको भी आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस किए। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। Thank you for watching. I hope यहाँ पे कुछ आपको नया सीखने को मिला होगा। तो thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.